और आज हुआ है बिहार बोर्ड की दसवीं फ़र्स्ट सीटिंग में social science का एग्ज़ाम पेपर। तो आज की इस video में हम आप सभी को बताने वाले हैं social science में जितने भी एक से लेकर अस्सी तक के ऑब्जेक्टिव सवाल पूछे गए थे, उन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों का सौ परसेंट सही इसका आंसर की हम लोग देखने वाले हैं। तो चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आगे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सके। तो यहाँ पे जो हम लोग सेट का आंसर देखने वाले हैं वो सेट हमारा डी है। आपका कोई भी सेट हो सकता है, आप क्वेश्चन देखिएगा और क्वेश्चन को अपने सेट के अकॉर्डिंग मिला सकते हैं। तो पहला सवाल में बोला गया था कि लेनिन की मृत्यु कब हुई थी, तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी होगा, सन 1924 ईस्वी में ही लेनिन की मृत्यु हो गई थी। उसके बाद में अगला सवाल है, वियना कांग्रेस में कौन सा राष्ट्र शामिल नहीं था? इस क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन ए होगा, ब्रिटेन। उसके बाद में अगला सवाल उसमें तीन में बोला गया था कि संयुक्त वियतनाम का गठन किस वर्ष हुआ था, तो यहाँ पे उसमें तीन का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, सन उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में ही संयुक्त वियतनाम राष्ट्र का गठन किया गया था। उसके बाद में अगला सवाल है कि आर्य समाज की स्थापना किसने किया था? यहाँ पे क्वेश्चन चार का सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, यानी स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा ही आर्य समाज की स्थापना किया गया था। बाद में अगला क्वेश्चन देखने से पहले आप सभी को बता दें कि जितने भी स्टूडेंट चाहते हैं पीडीएफ के रूप में सभी सेट का आंसर की डाउनलोड करना, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में question for exam dot com website का लिंक दे दिया गया है। उस वेबसाइट पर आप जाके सभी सेट का आंसर की के रूप में पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अगला सवाल है कि पहला वाष्प इंजन का आविष्कार किसने किया था? तो दोस्तों आप सभी को मालूम होगा कि वाष्प इंजन का जो आविष्कार है वो जेम्स वाट के द्वारा किया गया था। उसके बाद में अगला सवाल है, बाल गंगाधर तिलक ने मराठा पत्रिका का प्रकाशन किस भाषा में किया था? तो मराठा पत्रिका का प्रकाशन बाल गंगाधर तिलक के द्वारा मराठी भाषा में की गई थी। अतः क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद में अगला सवाल है, निम्नलिखित में से सबसे अधिक कठोर खनिज कौन सा होता है? जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि जो हीरा है वो सबसे कठोरतम तत्व होता है, तो क्वेश्चन नंबर सात का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद में है कि रबर की खेती भारत के किस राज्य में की जाती है? तो भारत के जो राज्य है केरल, केरल में ही रबर की खेती की जाती है। उसके बाद में अगला सवाल में बोला गया था कि यंग इटली की स्थापना किसने किया था? जैसा कि हम आप सभी को social science का जो वीडियो बनाए थे उसमें से तो हंड्रेड परसेंट बहुत सारे सवाल इसमें लड़े हुए हैं। तो यंग इटली नामक संस्था की जो स्थापना किया था वो मेजनी किया था। तो यहाँ पे क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। उसके बाद में अगला सवाल है कि वीना कांग्रेस के अध्यक्षता किसने किया था? तो यहाँ पे क्वेश्चन दस का सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, मेटरनिख।
उसके बाद में अगला सवाल है कि भारत के लिए पहला फैक्ट्री एक्ट किस वर्ष पारित किया गया था? तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में। उसके बाद में है कि ब्रेटन वुड्स सम्मेलन किस वर्ष हुआ था? तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन बारह का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा सन उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में। उसके बाद में अगला सवाल हिस्ट्री से लिया गया था कि किस पत्र ने रातों रात वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अपनी भाषा बदल दी थी? तो इसका भी सॉल्यूशन हम आप सभी को बता दिए थे। क्वेश्चन का सही जवाब अमृत बाजार पत्रिका होगा। उसके बाद में अगला सवाल है अंकोरवाट का मंदिर कहाँ स्थित है? काफ़ी सिंपल सवाल है। अंकोरवाट का मंदिर कहाँ बताए थे? तो कंबोडिया में बताए थे। तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी होगा कंबोडिया। उसके बाद में है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है वो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी को हुआ था। अतः क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन ए होगा। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन सोलह को देख लीजिए। क्वेश्चन सोलह में बोला गया है कि हिंद स्वराज पुस्तक किसने लिखा था? दोस्तों हिंद स्वराज पुस्तक की रचना महात्मा गांधी ने किया था। अतः क्वेश्चन सोलह का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद में अगला सवाल है हमारा कि समाजवादी पटन पार्टी का गठन किस वर्ष हुआ था? तो दोस्तों समाजवादी पार्टी का जो गठन हुआ था वो किस वर्ष हुआ था? क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा सन उन्नीस सौ बानवे ईस्वी में हुआ था। उसके बाद में अगला सवाल है अर्थशास्त्र पुस्तक किसने लिखा था? जैसा कि हम आप सभी को बताए थे अर्थशास्त्र पुस्तक के लेखक कौटिल्य हैं। अतः क्वेश्चन का सही जवाब यहाँ पे ऑप्शन बी होगा कौटिल्य। उसके बाद में कि इस क्वेश्चन में कितने स्टूडेंट को लगता है क्वेश्चन का सही जवाब एडम स्मिथ होना चाहिए, कमेंट के माध्यम से आप सभी बता सकते हैं। अगला जो सवाल है बेल्जियम में सामाजिक विभाजन किस आधार पर किया गया था? तो यहाँ पे जो क्वेश्चन आप सभी देख पा रहे हैं यह है क्वेश्चन नंबर, यहाँ पे ये सत्रह हो गया, ये अठारह था और ये क्वेश्चन नंबर उन्नीस है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा। इसमें भाषा के आधार पर बेल्जियम में सामाजिक विभाजन किया गया था। उसके बाद में है कि भारत की प्रमुख सामाजिक समस्या क्या है? जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि भारत की जो प्रमुख सामाजिक समस्या है उसमें जातिवाद भी आते हैं, भाषावाद भी आते हैं और संप्रदायवाद भी आते हैं। अतः क्वेश्चन का सही जवाब इनमें से सभी होगा, यानी ऑप्शन डी होगा। अगला सवाल बोला गया है कि भारतीय महिला आयोग अधिनियम किस वर्ष अस्तित्व में आया था? तो यहाँ पे क्वेश्चन इक्कीस का सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, सन उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में अस्तित्व में आया था। उसके बाद में है कि बिहार का प्रसिद्ध पर्व है। जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि बिहार में दुर्गा पूजा भी प्रसिद्ध है, छठ भी प्रसिद्ध है और दिवाली भी प्रसिद्ध है। इसलिए क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से सभी। उसके बाद में है कि बिहार में कौन सा जिला केला उत्पादन के लिए काफ़ी ही प्रसिद्ध है। जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि बिहार का हाजीपुर एक ऐसा जिला है जहां पे केला का उत्पादन सबसे अधिक मात्रा में की जाती है। क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी होगा।
डाउट नट बच्चों, आप किसी भी सवाल में अटक गए हो या आपसे सॉल्व नहीं हो पा रहा हो तो बस आपको उस क्वेश्चन का फोटो लेना है, क्वेश्चन को क्रॉप करना है और पाँच सेकंड के अंदर अंदर आपको इसका वीडियो सोल्यूशन देखने को मिल जाएगा। चाहे आपका क्वेश्चन होमवर्क का हो, सीबीएसई, बिहार, यूपी, महाराष्ट्र, राजस्थान, एमपी या अन्य बोर्ड का हो, चाहे आईआईटी, नीट या कक्षा छठी से बारहवीं का सवाल हो, इन सभी सवालों का जवाब मिलेगा डाउटनट ऐप पे। चाहे कोई भी सब्जेक्ट हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ, बायोलॉजी या कोई भी सवाल हो, सभी सवालों का जवाब मिलेंगे डाउटनट ऐप पे। साथ ही कक्षा छठी से बारहवीं बच्चों के लिए चल रही है लाइव क्लासेज हिंदी और इंग्लिश मीडियम में, यानी अब पूरी पढ़ाई होगी डाउटनट ऐप पे। तीन करोड़ से ज़्यादा बच्चे डाउटनट ऐप पे पढ़ाई कर रहे हैं, तो आप भी जाइए डाउटनट ऐप को इंस्टॉल कीजिए। उसके बाद में अगला सवाल में बोला गया था कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी बिहार से होकर नहीं बहती है। जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि कोसी भी बिहार में है, गंगा भी बिहार में है, गंडक नदी भी बिहार में स्थित है, तो इसलिए क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, गोमती नदी। उसके बाद में बोला गया है कि असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ था। जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि सन 1920 ईस्वी में महात्मा गांधी के नेतृत्व में खिलाफत आंदोलन के साथ साथ असहयोग आंदोलन भी चलाया गया था। तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी होगा, सन 1920 ईस्वी में। अगला सवाल है, किस देश ने न्यू डील नीति को लागू किया था? तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, अमेरिका ने। और अमेरिका के कौन से राष्ट्रपति ने? तो एफ डी रूजवेल्ट ने। अगला सवाल में पूछा गया था कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने कब पूर्ण स्वराज की घोषणा की थी? तो 26 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी को ही भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की मांग की घोषणा की थी। उसके बाद में अगला सवाल <clears throat> यहाँ पे बोला गया अट्ठाईस में कि निम्नलिखित में किस क्षेत्र को प्राथमिक क्षेत्र कहा जाता है? तो आप सभी को मालूम होगा कि प्राथमिक क्षेत्र किसे कहते हैं, तो कृषि क्षेत्र को कहते हैं। और इसके बाद में है कि भारत के लिए आर्थिक सुधारों का प्रारंभ कब किया गया था? तो भारत के लिए जो आर्थिक सुधारों का प्रारंभ किया गया था तो क्वेश्चन उनतीस का सही जवाब ऑप्शन सी होगा, उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में किया गया था। उसके बाद में अगला सवाल इसमें तीस को देख लीजिए कि किस अर्थव्यवस्था में उत्पादन के सभी साधनों पर निजी व्यक्ति का स्वामित्व होता है? तो यहाँ पे क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, सामाजिक अर्थव्यवस्था में ही क्या होता है कि निजी व्यक्ति का स्वामित्व होता है और पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में सरकार का स्वामित्व होता है। उसके बाद में है कि विनिमय का सर्वोच्च माध्यम क्या है, यानी किसी वस्तु को लेन देन करने का, खरीदारी करने का अच्छा जो माध्यम है वो मुद्रा है। तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, मुद्रा, जिसको हम लोग पैसा भी बोलते हैं। उसके बाद में अगला सवाल में बोला गया है कि क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? दोस्तों आप सभी को बता दें कि 1975 ईस्वी में ही क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना की गई थी। उसके बाद में अगला सवाल बोला गया है कि भोपाल गैस त्रासदी कैसी आपदा है, यानी भोपाल में जो मिथाइल आइसोसाइनाइड का गैस का रिसाव हुआ था तो ये किस प्रकार की आपदा है? पहला में दिया गया था प्राकृतिक आपदा, मानव जनित आपदा। काफ़ी सिंपल सवाल है, उम्मीद करेंगे आप सभी स्टूडेंट इसका आंसर बता सकते हैं। तो जल्दी से कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप सभी इसका आंसर बता सकते हैं। अगला सवाल में बोला गया है कि निम्नलिखित में से कौन भूकंप का सर्वाधिक खतरनाक जोन है? तो दोस्तों जोन फाइव जो होता है वो भूकंप का सबसे खतरनाक जोन कहा जाता है। तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी होगा।
उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन पैंतीस को देख लीजिए, बोला गया है तटबंध के किनारे किस प्रकार की वनस्पति को सघन के रूप में लगाया जाता है। तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि बाढ़ से बचने के लिए तटबंधों पे मैंग्रोव वनस्पति लगानी चाहिए। तो क्वेश्चन पैंतीस का सही जवाब ऑप्शन ए होगा, मैंग्रोव वनस्पति। अगला सवाल में बोला गया है कि सर्वाधिक खतरनाक सुखाड़ है, यानी सबसे जो खतरनाक सुखाड़ होता है वो किस प्रकार का सुखाड़ होता है। तो यहाँ पे बोला आंसर में दिया गया है मौसमी सुखाड़। कितने स्टूडेंट को लगता है क्वेश्चन का सही जवाब कृषि सुखाड़ होगा, कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। अगला सवाल है आर्थिक विकास का गैर आर्थिक कारक कौन सा होता है। तो क्वेश्चन नंबर सैंतीस का बिल्कुल सही जवाब क्या होगा, तो ऑप्शन बी हो जाएगा वित्तीय संस्थाएं। उसके बाद में केंद्रीय सरकारी बैंकों का गठन किस स्तर पर किया जाता है। तो दोस्तों केंद्रीय सरकारी बैंकों का गठन जिला के स्तर पर किया जाता है। अतः क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी होगा जिला स्तर पर। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन उनचालीस को देख लीजिए कि निम्नलिखित में कौन मिश्रित अर्थव्यवस्था की विशेषता है। तो पहला इसमें दिया गया निजी क्षेत्र, सार्वजनिक क्षेत्र और निजी आर्थिक नियोजन। तो इसलिए क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी होगा इनमें से सभी। अगला सवाल में बोला गया है कि भारत सरकार ने किस प्रकार की शिक्षा को मौलिक अधिकार घोषित कर दिया है। तो यहाँ पे क्वेश्चन चालीस का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, प्रारंभिक शिक्षा को निजी घोषित कर दिया है। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन इकतालीस को देख लीजिए कि हीराकुंड बांध बना है, यानी हीराकुंड जो बांध है वो किस नदी पे स्थित है। तो यहाँ पे क्वेश्चन इकतालीस का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, हीराकुंड बांध जो है वो महानदी पर स्थित है। उसके बाद में अगला सवाल यहाँ पे बोला गया है कि बिहार में रेलवे वर्कशॉप कहाँ है। तो दोस्तों बिहार में जो रेलवे वर्कशॉप है वो जमालपुर में स्थित है। तो क्वेश्चन का सही जवाब यहाँ पे ऑप्शन ए होगा जमालपुर। उसके बाद में आइए अगला सवाल दिखा देते हैं क्वेश्चन तैंतालीस को। क्वेश्चन तैंतालीस में बोला गया है कि कांटी तापीय विद्युत परियोजना किस जिला में स्थित है। जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि कांटी तापीय विद्युत परियोजना जो है वो मुजफ्फरपुर जिला में स्थित है। तो क्वेश्चन तैंतालीस का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। यहाँ पे क्वेश्चन चौवालीस में बोला गया है कि निम्नलिखित में से कौन सी प्राकृतिक आपदा है। जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि आग लगना, बम विस्फोट, रासायनिक दुर्घटना ये मानव जनित आपदा होते हैं और प्राकृतिक आपदा होते हैं भूकंप, बाढ़, सुनामी, ज्वालामुखी विस्फोट। तो यहाँ पे सी में दिया गया था भूकंप, अतः क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा भूकंप। अगला सवाल है संचार का सबसे लोकप्रिय साधन क्या होता है। जैसा कि आप सभी को हम बताए थे कि संचार का सबसे लोकप्रिय साधन मोबाइल फ़ोन होता है। उसके बाद में कोसी में बाढ़ आने का मुख्य कारण क्या होता है। तो दोस्तों कोसी में बाढ़ आने का मेन जो रीजन होता है वो अधिक वर्षा, हिमालय के वर्ग का पिघलना, नदी के गादों में जमना। तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा इनमें से सभी। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन सैंतालीस में बोला गया है कि महासागर के तली में होने वाले कंपन का परिणाम है। आसान भाषा में जान लीजिए कि महासागर के तली में होने वाले कंपन को किस नाम से जाना जाता है, तो सुनामी के नाम से जाना जाता है।
अगला सवाल है, किस नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि बिहार की पहली नदी घाटी परियोजना है कोसी नदी पे, जो बिहार का शोक भी कहा जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, कोसी नदी। उसके बाद में है एल्युमिनियम उद्योग में किस खनिज का उपयोग किया जाता है? तो यहाँ पे एल्युमिनियम का अयस्क होता है बॉक्साइट। एल्युमिनियम उद्योग में भी बॉक्साइट खनिज का उपयोग किया जाता है। तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी होगा, बॉक्साइट। उसके बाद में है कि भारत में किस आ, किस राज्य में खनिज तेल का सर्वाधिक भंडार है? तो यहाँ पे क्वेश्चन पचास का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, असम में खनिज तेल का सबसे अधिक भंडार है। उसके बाद में है कि कौन सा ऊर्जा स्रोत अनवीकरणीय है? तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि कोयला एक प्रकार का अनवीकरणीय संसाधन है। अतः क्वेश्चन में इक्यावन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा, कोयला। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन बावन में दिया गया है कि इंदौर पतन स्थित है, यानी जो इंदौर पतन है वो कहाँ पे स्थित है? तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, तमिलनाडु में स्थित है इंदौर पतन। उसके बाद में क्वेश्चन तिरपन को देख लीजिए, बोला गया है कि किस नगर को भारत का सिलिकॉन वैली के नाम से भी जाना जाता है? तो यहाँ पे क्वेश्चन तिरपन का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा, बेंगलुरु शहर को भारत का सिलिकॉन वैली के नाम से जाना जाता है। अगला सवाल में बोला गया है कि पेरियार राष्ट्रीय खदान जो है उद्यान है कहाँ पे स्थित है, यानी पेरियार राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर चौवन का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, केरल राज्य में ही पेरियार राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। अगला सवाल में बोला गया है कि निम्नलिखित राज्यों में किसमें वन का सबसे अधिक विस्तार है? तो मध्य प्रदेश एक ऐसा भारत का राज्य है जहाँ पे वन का फैलाव काफ़ी ही अधिक मात्रा में है। तो क्वेश्चन पचपन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। अगला सवाल है, टेक्सोल का उपयोग होता है। जैसा कि हम आप सभी को बताए थे कि हिमाचल प्रदेश में चीड़ नामक एक पौधा पाया जाता है जिसके फूल पत्तियों तथा तना से टेक्सोल नामक रसायन निकाला जाता है जो कैंसर के उपचार में काफ़ी ही कारगर सिद्ध होती है। तो यहाँ पे क्वेश्चन छप्पन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा, कैंसर में। अगला सवाल क्वेश्चन संतावन में कि भारत में उपभोक्ता संरक्षण कानून कब लागू हुआ था? काफ़ी सिंपल सवाल पूछा गया था, सन उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में ही भारत में उपभोक्ता संरक्षण कानून लागू किया गया था। अगला सवाल अंठानवे बोला गया था कि बिहार में जीवन यापन का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो बीवन बिहार में जीवन यापन करने के लिए मुख्य जो उद्देश्य है ना, मुख्य साधन है वो कृषि है। तो कृषि के माध्यम से ही बिहार के लोग जीवन यापन करते हैं। उसके बाद में अगला सवाल है कि पशुपालन एवं मत्स्य पालन किस क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो जैसा कि आप सबको मालूम होगा कि पशुपालन और मत्स्य पालन द्वितीय क्षेत्र के अंदर आते हैं। अतः क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल साठ में बोला गया है, स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भारत का मुख्य आर्थिक उद्देश्य क्या था? तो स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद में भारत का मुख्य आर्थिक जो यहाँ पे उद्देश्य था ना, वो था रोजगार सृजन, तीव्र आर्थिक विकास, निर्धनता उन्मूलन। इसीलिए क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन डी होगा, इनमें से सभी।
उसके बाद में है कि किस शहर को भारत का वित्तीय राजधानी भी कहते हैं। जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि मुंबई भारत का एक ऐसा शहर है जिसे भारत का वित्तीय राजधानी भी कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर इकसठ का सही जवाब ऑप्शन डी था। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर बासठ को देख लीजिए कि सोने के जेवरों की शुद्धता सुनिश्चित करने के लिए किस मानक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। काफ़ी सिंपल सवाल है। सोने की शुद्धता की पहचान जो है वो हॉल मार्क के द्वारा की जाती है। अदर क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। उसके बाद में है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जिसे हम लोग कहते हैं विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब की गई थी। काफ़ी सिंपल सवाल है, उन्नीस सौ पंचानवे में इसकी स्थापना की गई थी। तो क्वेश्चन नंबर तिरसठ का सही जवाब ऑप्शन डी होगा। उसके बाद में अगला सवाल चौंसठ को देख लीजिए कि इनमें से कौन सा अधात्विक खनिज है, यानी उस प्रकार के खनिज का आपको नाम बताना होगा जिसमें धातु नहीं पाया जाता है। तो अभ्रक एक ऐसा खनिज है जिसमें धातु नहीं पाया जाता है। अतः क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा, अभ्रक। उसके बाद में बोला गया है कि किस समिति की अनुशंसा पर पंचायती राज प्रणाली की शुरुआत की गई थी। तो यहाँ पे क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, बलवंत राय मेहता समिति के द्वारा। उसके बाद में बोला गया है कि झारखंड राज्य का गठन कब हुआ था। दोस्तों जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि झारखंड राज्य का जो गठन है वह हुआ था 15 नवंबर 2000 ईस्वी को। तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। अगला सवाल में बोला गया था कि लोकतंत्र का प्राण किसे कहा जाता है। जैसा कि आप सभी को बताया जाता है कि राजनीतिक दल को ही लोकतंत्र का प्राण कहा जाता है। तो क्वेश्चन नंबर सड़सठ का सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, राजनीतिक दल को। उसके बाद में है कि बोलिविया में जन संघर्ष का मुख्य कारण क्या था। तो बोलिविया में जन जो संघर्ष हुआ था इसका जो मुख्य कारण था ना वो पानी के कीमत में वृद्धि था। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर अड़सठ का सही जवाब ऑप्शन सी भी हो सकता है, पेट्रोल की कीमत में वृद्धि। उसके बाद में अगला सवाल को देख लीजिए। अगला सवाल में बोला गया है कि दल बदल कानून निम्नलिखित में किस पर लागू होता है। जैसा कि आप सभी को बताया गया था कि दल बदल कानून जो है वो सांसदों एवं विधायकों पर लागू किया जाता है। तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन ए होगा। उसके बाद में सवाल में बोला गया है कि लोकतंत्र जनता का जनता द्वारा जनता के लिए शासन है, यह कथन किसका है। काफ़ी सिंपल सवाल है, अब्राहम लिंकन का ही कथन है, लोकतंत्र जनता का जनता द्वारा जनता के लिए शासन है। उसके बाद में अगला सवाल में बोला गया है इकहत्तर में पंचायती राज व्यवस्था का न्यूनतम स्तर क्या है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में इकहत्तर का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा, ग्राम पंचायत। उसके बाद में बहत्तर में बोला गया है कि नगर पालिका किस सूची से संबंधित है। तो नगर पालिका जो है वो बारहवीं सूची से संबंधित है। तो क्वेश्चन नंबर बहत्तर का सही जवाब ऑप्शन सी होगा। क्वेश्चन नंबर तिहत्तर को देख लीजिए कि कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो कहाँ पे स्थित है। दोस्तों कान्हा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो कहाँ पे स्थित है, तो ये मध्य प्रदेश में स्थित है। यानी क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी होगा, मध्य प्रदेश।
उसके बाद में अगला सवाल चौंसठ को, चौहत्तर को देख लीजिए कि भारत का राष्ट्रीय पक्षी क्या है। जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि मोर जो होता है वो भारत का राष्ट्रीय पक्षी होता है। तो क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन सी हो जाएगा मयूर। उसके बाद में है कि निम्नलिखित में किसका उपयोग ताप शक्ति संयंत्रों में तापीय विद्युत उत्पादन में करने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पे क्वेश्चन पचहत्तर का जो बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए होगा कोयला का। इसके बाद में अगला सवाल देख लीजिए कि दक्षिण भारत में नदी घाटी परियोजनाएं हैं। तो हे दोस्तों, दक्षिण भारत में जो नदी घाटी परियोजना है उसे हम लोग कहते हैं तुंगभद्रा नदी घाटी परियोजना। तो यहाँ पे क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब ऑप्शन ए होगा तुंगभद्रा परियोजना। अगला सवाल में बोला गया है कि बिहार में ताप विद्युत केंद्र कहाँ है। तो जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि बिहार में ताप ऊर्जा केंद्र जो है वो कहाँ पे है, तो ये है बरौनी में। क्वेश्चन नंबर सतहत्तर का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। अठहत्तर को देख लीजिए कि जूट उत्पादन करने के लिए <clears throat> कौन सा देश और विश्व में अग्रणी है। तो यहाँ पे कौन ऐसा देश है जो जूट के उत्पादन में सबसे आगे है, तो उस देश का नाम है बांग्लादेश। क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन ए हो जाएगा बांग्लादेश। उसके बाद में अगला सवाल क्वेश्चन नंबर उनासी को देख लीजिए, अंगोरा ऊन का स्रोत क्या है। तो जैसा कि हम आप सभी को बताए थे कि अंगोरा ऊन जो है वो अंगोर बकरी के रुए से प्राप्त किया जाता है। अतः क्वेश्चन का सही जवाब ऑप्शन बी होगा। अगला सवाल है, नागार्जुन सागर नदी घाटी परियोजना किस नदी पर बनी है। तो दोस्तों जैसा कि आप सभी को मालूम होगा नागार्जुन सागर नदी घाटी परियोजना कृष्णा नदी पर स्थित है। इसी प्रकार से देखिए यहाँ पे हम जो पिछले वाले वीडियो को हम अपलोड किए थे ना, जो सुबह सुबह अपलोड किया गया था, उसमें से तो हंड्रेड परसेंट उसमें के पूरे से पूरे क्वेश्चन, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन है कि लगभग ये जो अस्सी सवाल है, अस्सी सवाल है मात्र एक वीडियो के माध्यम से साठ सवाल ऑब्जेक्टिव जो थे वो इस वीडियो में लड़े हुए हैं। तो इसलिए मैं आप सभी को बार बार कहता हूं कि हमारे द्वारा जितने भी वीडियो अपलोड किए जा रहे हैं सभी वीडियो को बारी बारी से देखा कीजिए, ताकि आपकी जो मैट्रिक एग्जाम है हंड्रेड परसेंट आप सभी क्वेश्चन लड़ सकें और आप सभी अच्छे मार्क्स से इन मैट्रिक का जो एग्जाम है वो पास कर सकें। उम्मीद है आप सभी को आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया हो और आप सभी को एक से लेकर अस्सी तक के क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन का आंसर आप सभी को सही बनाए हैं कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। आगे आने वाली इंग्लिश का वीडियो लेने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को दबा दीजिएगा, ताकि जैसे अपलोड करेंगे वीडियो उसका नोटिफिकेशन आप सभी को मिल सकेगा और आप इंपॉर्टेंट इंग्लिश का वीडियो भी आप सभी देख पाइएगा। और जो भी स्टूडेंट को अगर नोटिफिकेशन नहीं मिल पाता है तो चैनल पर बार बार आके विजिट करते रहिए ताकि वीडियो अपलोड हो जाएगा तो आप सभी चैनल पर भी आके वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। पीडीएफ लेने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को मैथ एंड मैजिक टिप्स का ऑफिशियल मोबाइल एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल कीजिए ताकि आपकी जो तैयारी हो काफ़ी बेहतर हो सके। तो है दोस्तों, मैं मुकीम अंसारी जल्द मिलूंगा अगले वीडियो में नए भी क्वेश्चन के साथ। तब तक के लिए वीडियो के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।